नेक्स्ट देखो बच्चा एग्जाम्पल नंबर फाइव, फोर तक अपन ने अलग वीडियो में डिस्कस किए, अगर आपने नहीं देखे बच्चा डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में लिंक मिल जाएगा आपको, वहां से आप चेक कर सकते हैं। अपन ने चैप्टर वन टू पढ़ लिया है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन और आई बटन में लिंक है जो Latest RD Sharma के अकॉर्डिंग है। तो पहला एग्जाम्पल नंबर फाइव क्या कह रहा है, एक्स कोई पर्सन है, takes three hours more than Y to walk thirty kilometre. तीस किलोमीटर वॉक करने में एक्स क्या करता है, वाई से तीन घंटे ज्यादा लेता है। तो सर टाइम की बात चल रही है, मैंने कहा डिस्टेंस कवर कर रहा है, हाँ कर रहा है सब। नेक्स्ट सिचुएशन में क्या कर रहा है, बट अगर if X doubles his pace, pace मतलब स्पीड, अगर एक्स अपनी स्पीड को डबल कर लेता है, he is ahead of Y by one and half hours, वो अपने दोस्त से वाई से कितना पीछे रह जाता है, अहेड मतलब पीछे होता है, कितना पीछे रह जाता है, वन एंड हाफ, मतलब उन दोनों के बीच में जो टाइम का टाइम का जो अंतर बोल सकते हैं या डिफरेंस बोल सकते हैं, कितने देर के लिए, थर्टी किलोमीटर डिस्टेंस के लिए, उनमें कितना डिफरेंस आ रहा है, वन एंड हाफ आवर्स, मतलब वाई में से एक्स को माइनस करोगे तो आपको कितना मिलेगा, वन एंड हाफ मिलेगा। अभी और समझाता हूं, देखो यहां से लेके यहां तक जाना है भाई, और ये डिस्टेंस कितनी है, थर्टी किलोमीटर है। तो आपने कहा यहाँ पे एक्स और यहाँ पे वाई है, ओके। नाउ इस लेट कर लेते हैं सॉल्यूशन में, क्या speed of X, speed of X is X kilometre per hour and speed of Y, Y की स्पीड कितनी लेट कर लिया आपने, Y kilometre per hour, okay. Now X यहां से यहां पहुंचने में टाइम लेगा, हाँ सर लेगा, तो मैंने कहा केस वन बनेगा फिर तो, तो आपने कहा जरूर सर। केस फर्स्ट क्या होगा, केस फर्स्ट अगर मैं एक्स की बात कर रहा हूं तो एक्स की स्पीड क्या है भाई, तो आप कहेंगे एक्स किलोमीटर पर आवर है। मैंने कहा कितनी डिस्टेंस कवर करनी है इनको, थर्टी किलोमीटर, ओके। तो ये कितना टाइम लेगा सर, ये टाइम लेगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो डिस्टेंस कितनी है भाई, thirty upon X hours, okay. अगर y की मैं बात करूं तो, तो आपने कहा y की स्पीड क्या है, मैंने कहा भाई y किलोमीटर पर आवर है, ओके। कितनी डिस्टेंस कवर कर रहा है, थर्टी किलोमीटर डिस्टेंस कवर कर रहा है। इसका टाइम कितना होगा, तो इसका टाइम होगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड के अकॉर्डिंग थर्टी अपॉन वाई आवर्स। तो केस वन क्या कर रहा है, X take three hours more than Y to walk thirty kilometre. तो क्या मैं इस लाइन को ऐसे लिख सकता हूं कि एक्स जो है वो वाई से तीस ज्यादा टाइम ले रहा है, तो वाई का जो टाइम है थर्टी अपॉन वाई, उसमें से एक्स का टाइम सब्ट्रैक्ट कर दो तो आपको क्या मिलेगा, थ्री आवर्स मिलेगा। अगर ये बात पकड़ में कम आ रही है तो सर देखो ऐसा भी समझ सकते हो कि X takes three hour more than Y, मतलब एक्स का जो टाइम है वो क्या है, Y के जो टाइम है उससे थर्टी ज्यादा है और थ्री ज्यादा है, ऐसा भी समझ सकते हो। ओके, क्या ये बात पकड़ में आ रही है? X takes three hour more than Y, तो Y के टाइम में से नहीं, नहीं हाँ ये वाली बात फिर गलत हो जाएगी आपकी यार, X का टाइम ज्यादा है Y का कम है, है ना। तो X क्या कर रहा है, थ्री थर्टी ज्यादा ले रहा है। तो ये वाली सिचुएशन जो मैंने इरेज की उसमें क्या था कि X के टाइम में से अगर Y के टाइम को माइनस कर देते तब आपको थ्री आवर मिलता, ये बोलना चाह रहा था, ठीक है। तो इससे दो सिचुएशन निकल के आ रही है। देखो यहाँ पे डायरेक्ट नहीं बोला गया कि स्पीड क्या है टाइम क्या है, हमें समझना है। X takes three hour more than Y to walk thirty kilometre, thirty kilometre distance cover करने में X जो है वो Y से तीन घंटे ज्यादा ले रहा है। और मैंने टाइम क्या निकाला है, आवर्स में ही निकाला है, क्योंकि स्पीड अपन ने किलोमीटर में लेट कर रखी है और डिस्टेंस हमें किलोमीटर में, स्पीड अपने, अपन ने किलोमीटर पर आवर में लेट कर रखी है और डिस्टेंस हमें किलोमीटर में गिवन है। तो यहाँ से इक्वेशन बनानी है, ये दो सिचुएशन समझ सकते हो। ये, इसको मैं ग्रीन कलर दे देता हूँ, ये समझने के लिए है, जैसा बुक में बोला है वैसे ही लिखा है, और इसको मैं थोड़ा मॉडिफाई करके लिखा, और this is my equation number one. क्या केस वन समझ में आ गया? केस टू में क्या कह रहा है वो, देखो यहीं पे लिख लेते हैं अपन केस टू। केस टू में ये हो रहा है कि अगर x डबल कर लेता है अपनी पेस, पेस मतलब अपनी स्पीड को, he is ahead of y by one and half hour, वो y से एक वन एंड हाफ मतलब थ्री बाई टू आवर्स पीछे रह जाता है। अहेड मतलब पीछे, आगे या पीछे, यही तो सोचना है। Y जो टाइम लेगा और x जो टाइम लेगा उसमें किसका टाइम जा-, ज्यादा होगा, y का, है ना, y का टाइम ज्यादा होगा, उसको पीछे छोड़ देगा। Is ahead of y, वह y से कितना कम है अहेड, भाई टाइम की बात करें तो कम होगा, स्पीड की बात करेगा तो ज्यादा होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो केस टू में क्या हो रहा है, x जो है उसकी स्पीड क्या है, तो x की जो स्पीड है वो अब डबल हो गई, दैट इज टू एक्स, ठीक है ना। और डिस्टेंस क्या है इसकी, सर इसकी डिस्टेंस है थर्टी किलोमीटर, डिस्टेंस वही चल रही है, ओके। टाइम कितना लेगा भाई ये, अब ये लेगा sir distance upon speed thirty upon two x hour, okay. यहीं पे अगर मैं बच्चा y की बात करूं, y कैपिटल Y लिख लेता हूं, y जो पर्सन है उसकी बात कर रहे हैं, उसकी स्पीड क्या है, नो चेंज मतलब y है किलोमीटर पर आवर। डिस्टेंस कितनी कवर कर रहा है भाई वो थर्टी किलोमीटर, और वो टाइम कितना ले रहा होगा thirty upon y hours. X double करता है अपनी पेस को, अपनी स्पीड को, he is ahead of y, वो y से कितना पीछे है, वन एंड हाफ आवर। तो आप यहाँ पे लिखेंगे time by y minus time by x, क्यों अब टाइम ऑफ y ज्यादा है, क्योंकि वो अरे भाई अपनी स्पीड को डबल करेगा तो जल्दी चलेगा ना, तो थर्टी किलोमीटर डिस्टेंस तय करने में वो टाइम कम लेगा पहले से, ठीक है ना। नाउ इक्वल में क्या आ जाएगा, वन एंड हाफ। इन दोनों के टाइम का डिफरेंस कितना है, वन एंड हाफ। क्या ये बात पकड़ में आ गई? अब की बार हम y को आगे लेंगे, क्यों लेंगे? क्योंकि y ज्यादा टाइम लेगा और x कम टाइम लेगा। I think ये बात पकड़ में आ गई। ये आपकी इक्वेशन टू हो गई। इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखो x की टर्म पहले लिखता हूँ, y की टर्म बाद में लिखूंगा, हाँ या ना बोलो? हाँ सर बात तो सही है। तो मैंने कहा यहाँ से मैं अगर टू से कैंसिल कर लूँ, इसको कर लूँ क्या? हाँ टू से कैंसिल नहीं करते, रुको एक बार इसको ऐसे लिख लेता हूँ, minus thirty upon two x plus thirty upon y, three and half को मैं थ्री बाई टू लिख लेता हूँ। अब देखो ऊपर से थ्री कॉमन आ रहा है, देखो सब में से आ रहा है क्या? हाँ सर थ्री कॉमन आ रहा है। मैंने कहा ले लो भाई, क्या कर लो, थ्री कॉमन ले लो। तो ऊपर से थ्री कॉमन लेते हो, तो यहाँ से मान लो तुमने थ्री कॉमन लिया तो इसको क्या लिखोगे, minus ten upon two x, हाँ sir, plus ten upon y equal में थ्री अपॉन टू, थ्री से थ्री कैंसिल। अब ये जो टू है मल्टीप्लाई होने के लिए भेज दो इधर, क्योंकि यहाँ पे थ्री है ना, ऊपर नंबर है और यहाँ पे अपॉन में आएगा वन अपॉन टू। तो मैं इसको नेक्स्ट स्लाइड पे लिखता हूँ, minus ten upon two x plus ten upon y equal आ गया वन अपॉन टू के। अब ये टू इधर मल्टीप्लाई होने भेजो तो minus two into ten upon two x हो जाएगा, plus ten into two upon y हो जाएगा, इक्वल में वन आ जाएगा। ये टू इधर मल्टीप्लाई होने चला गया, इस टू से टू कैंसिल, तो ये तो माइनस टेन अपॉन एक्स बचा। ये हो गया बच्चा तुम्हारा ट्वेंटी अपॉन वाई प्लस का और इक्वल में one, that is your equation number two. और इक्वेशन वन क्या है हमारे पास, thirty upon x, okay, minus thirty upon y equal में थ्री। मैंने कहा यार इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, यहाँ पे क्या करते सर, मैंने देख ऊपर से थ्री कॉमन ले लेते हैं अपन, तो ये हो जाता बच्चा तुम्हारा ten upon x minus ten upon y equal में थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल वन टाइम, तो आप इसको लिख लेते हैं इस इक्वेशन को क्या, ten upon x minus ten upon y equal one, that is your equation number one. ठीक है ना, मैं इसको इरेज कर देता हूँ। अब समझा दिया मैंने, कैलकुलेशन किए, थोड़ा सा सिंप्लीफाई किया है, क्लियर है सबको ना। आपकी इक्वेशन वन क्या हो जाएगी, इसको हटा देते हैं, इसकी जगह लिख लेते हैं ten, ten upon x minus ten upon y equal one, that is your equation number one. तो हमने देखा कि वन अपॉन एक्स और वन अपॉन वाई दिखा, तो आपने कहा लेट वन अपॉन एक्स को हम एम ले लेते हैं एंड वन अपॉन वाई को हम एन ले लेते हैं, तो हमारी फर्स्ट इक्वेशन हो जाएगी minus ten m, first equation plus में आएगी भाई टेन एम, इसको देखकर minus ten n equal one, that is our equation number three. और इसमें आप वन अपॉन एक्स की जगह एम और वन अपॉन वाई की जगह एन रखोगे तो आप ये हो जाएगा बच्चा minus ten m plus ten n equal में one, that is your equation number four. अब यहाँ पे क्या हो रहा है सर, मैंने कहा यार यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो रही है, कुछ तो गड़बड़ की है। अरे सर यहाँ पे ट्वेंटी लिखो ना, मैंने कहा ओके। नाउ दोनों इक्वेशंस में एम के कोफिशिएंट सेम दिख गए, तो आपने कहा add equation three and four, ten m से टेन एम कट गया, तो ये बचा टेन एन इक्वल में वन प्लस वन टू, और यहां से हमारे पास एन की वैल्यू क्या आ रही है, टू अपॉन टेन टू अपॉन टेन को आप वन अपॉन फाइव बोल सकते हैं भाई, बोल सकते हैं कि नहीं? हाँ सर। अब आपने कहा put n equal one upon five in equation one या थ्री, तो आपने थ्री में पुट किया, टेन एम पहले से minus ten into one upon five हो जाएगा, इक्वल में क्या आएगा वन, फाइव से टू टाइम कैंसिल, तो ten m minus two equal one. ध्यान से देखना, हाँ सर। नाउ एम की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू उधर जाएगा तो वन प्लस टू और टेन एम ही रख लेता हूँ। अब एम की वैल्यू लिख लो अपन थ्री अपॉन टेन आ गई, एन की वैल्यू वन अपॉन फाइव, एम की वैल्यू थ्री अपॉन टेन, तो हमें एक्स और वाई की वैल्यू चाहिए। हाँ सर बात तो सही है। तो मैंने कहा देख एक्स किसके इक्वल है, एक्स तो डायरेक्ट तो किसी के इक्वल नहीं है sir, but one upon x जो है, वन अपॉन एक्स जो है वो एम के इक्वल है, तो हम लिख सकते हैं वन अपॉन एक्स इक्वल है थ्री अपॉन टेन के, और यहां से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी ten upon three. Similarly one upon y किसके इक्वल है आपका, एन के इक्वल है, तो आप लिखेंगे वन अपॉन वाई इक्वल हो जाएगा वन अपॉन फाइव के, और वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी बच्चा फाइव। एक्स और वाई की वैल्यूज आ गई। अब देखो मैं थोड़ा सा क्वेश्चन को थोड़ा समझाने की आपको कोशिश करूंगा और थोड़ा सा टाइम और लूंगा आपको इस एग्जाम्पल के लिए, क्योंकि ये जरूरी है समझना, इंपॉर्टेंट है। क्या समझना जरूरी है बच्चा वो देखो, एक्स की वैल्यू आ गई टेन अपॉन थ्री, वाई की वैल्यू आई है फाइव, तो आप बोलेंगे देखो हमने एक्स लेट किया था स्पीड ऑफ कैपिटल एक्स और इसकी वैल्यू आई है टेन अपॉन थ्री, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ ten upon three kilometre per hour, और वाई की स्पीड आ रही है हमारे पास five kilometre per hour. Yes. अब आप एक चीज नोटिस करो किसकी स्पीड ज्यादा है, सर वाई की स्पीड ज्यादा है। तो पहली सिचुएशन क्या करी थी, x takes three hours more than y to walk thirty kilometre. तो केस वन को मैं आपको दोबारा समझाता हूं। अब मैंने कहा एक्स की अगर मैं बात कर रहा हूं, एक्स है वो स्पीड क्या चल रहा है भाई ten upon three kilometre per hour, distance कितनी कवर कर रहा है थर्टी, तो टाइम कितना लिया इसने डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो टेन अपॉन थ्री का डिवाइड करोगे तो आप लिखोगे thirty into three upon ten, zero से जीरो कैंसिल, तो ये ले रहा है नाइन आवर्स। वहीं अगर मैं बात करूं वाई की बच्चा, तो वाई की बात करूं तो स्पीड कितनी है इसकी, और फाइव किलोमीटर पर आवर। अरे भाई स्पीड तो फाइव है ना, आपने फाइंड आउट किया, हाँ सर बात तो सही है। नाउ डिस्टेंस कितनी कवर कर रहा है थर्टी किलोमीटर, टाइम कितना लेगा थर्टी अपॉन फाइव, कितना आया भाई सिक्स आया। अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यही तो कह रहा था क्वेश्चन कि एक्स तीन घंटे ज्यादा ले रहा है, तो मैं ऐसे बोला था कि एक्स के टाइम में से वाई का टाइम माइनस करो तो तीन घंटे का डिफरेंस आएगा। देख लो भाई, हाँ सर बात तो सही कह रहे थे आप, मैंने कहा यही तो मैं बोल रहा था। या फिर तुम ऐसे बोलो, देखो हमने दो केस बनाए थे ना यहाँ पे, एक तो ये बनाया था कि एक्स के टाइम में से वाई का टाइम माइनस करेंगे थ्री आएगा, या फिर एक्स का जो टाइम है वो वाई के टाइम से थ्री ज्यादा है, तो आप ये भी चेक कर सकते हो कि एक्स का टाइम कितना है नाइन, वो वाई के टाइम से तीन ज्यादा है। I think अब क्वेश्चन और अच्छे से समझ में आ रहा होगा क्योंकि क्वांटिटी दिख रही है।
पहले हमें क्वांटिटी नहीं दिखती, हम वेरिएबल की फॉर्म में बात करते तो कई बार बच्चों के दिमाग में क्लियर नहीं आता कि क्या कर रहे थे। तो क्वेश्चन को लास्ट तक देखा करो, सॉल्यूशन की हेल्प से हम चीजों को क्लियर कर पाते हैं माइंड में, फिर क्वेश्चन क्लियर हो जाता है कि क्यों हमने ऐसा किया था। अब देखो मैं यहीं पे केस टू की बात करता हूं, ये आप देख लेना। अब मैं बच्चा केस टू की बात कर रहा हूं। केस सेकंड में क्या कह रहा है, if x double his pace, अगर एक्स अपनी स्पीड को डबल कर लेता है तो मैं यहाँ पे एक्स की बात करूंगा, तो यहाँ पे एक्स की स्पीड क्या है, अब हो जाएगी टू इंटू जो उसकी स्पीड है टेन अपॉन थ्री, तो ये हो गया बच्चा ट्वेंटी अपॉन थ्री। कितने डिस्टेंस कवर कर रहा है, डिस्टेंस कवर कर रहा है सर वो अगेन थर्टी किलोमीटर। टाइम कितना लेगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो ट्वेंटी अपॉन थ्री लिखूंगा आप डिवाइड में, और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो thirty into three upon twenty हो जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल, नाइन अपॉन टू आ गया आवर्स में। और y की बात करेंगे तो y क्या है सर, y तो वही है, y, y की बात कर रहे हो स्पीड तो वही आपको फाइव किलोमीटर, कोई चेंज नहीं हुआ था। डिस्टेंस कितनी थी इसकी, थर्टी थी, टाइम कितना लेगा ये थर्टी अपॉन फाइव सिक्स। अब वो क्या कह रहा है, देखो नाइन अपॉन टू को मैं क्या लिख सकता हूँ, और थ्री टू जा सिक्स, फोर टू जा eight, four hour, four and half hour बोल सकता हूँ मैं, है ना, फोर एंड हाफ आवर, टू का डिवाइड करके देखा तो यहाँ पे इन दोनों के टाइम में कितना डिफरेंस आ रहा है सर। अब स्पीड डबल कर ली तो वो जल्दी पहुंचेगा, एक्स, एक्स जल्दी पहुंचेगा तो वाई टाइम ज्यादा लेगा, तो he is ahead of Y one and half hours, वो वाई से वन एंड हाफ आवर पीछे है, मतलब वाई के टाइम में से अगर आप एक्स का टाइम माइनस करेंगे तो वन एंड हाफ आएगा। और यही I think अपन ने किया था यहाँ पे कि वाई का जो टाइम है उसमें से एक्स का टाइम माइनस करेंगे तो हमारे को वन एंड हाफ मिलेगा। क्या ये बात पकड़ में आई? यही मैंने अब देखो, अब यहाँ पे देखो वाई के टाइम में से एक्स का टाइम माइनस कर रहे हो तो वन एंड हाफ आवर आ रहा है। ओके, क्लियर है सबको? अब थोड़ा और अच्छे से क्लियरिटी मिली होगी कि ये क्वेश्चन क्या था और हमें कैसे करना था। छोटी सी लाइन थी बट क्वेश्चन में कितना मजेदार कॉन्सेप्ट था। ओके, तो I think example number five है, समझ में आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, उनको भी समझाने की पूरी पूरी कोशिश करो कि इस टाइप से क्वेश्चन को समझा जा सकता है, ठीक है ना। चलो फिर बात करते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर सिक्स की। बड़ा लिखा हुआ है, बड़ा लिखने से अपने को डरने की जरूरत नहीं है, आपने एग्जाम्पल वन टू थ्री सब कर लिए हैं, है ना, तो अब डरो मत। अब देखो कैसे करेंगे इस एग्जाम्पल को। इस एग्जाम्पल में कह रहा है भाई आपको after covering a distance of thirty kilometre with a uniform speed there is some defect in the train engine and therefore its speed is reduced to four upon five, four fifth of its original speed. मतलब एक ट्रेन थी, वो ट्रेन थर्टी किलोमीटर तक जाती है एक स्पीड के साथ, यूनिफॉर्म स्पीड के साथ, फिर उसके इंजन में कोई प्रॉब्लम आ जाती है जिसकी वजह से बाकी जर्नी में उसकी स्पीड क्या हो जाती है, ओरिजिनल स्पीड का फोर अपॉन फाइव हो जाती है। ओके, Consequently the train reach its destination later by 45 minute. इसकी वजह से क्या हो पा रहा है, ट्रेन जो है वो जहाँ पहुंचनी थी, जिस टाइम पे वो पहुंचनी थी उससे 45 मिनट लेट हो जाती है। हमने कहा ठीक है भाई, मतलब पहले दो घंटे ले रही थी, अब कितना टाइम लेगी वो, दो घंटे पैंतालीस मिनट लेगी। अब हमारे पास ना तो स्पीड है ना टाइम है, एक रिलेशन गिवन है। तो हमने कहा देखो भाई, हम यहाँ से बात करते हैं यहाँ तक की। अब क्या मैं सर टाइम लेट कर सकता हूं? मैंने कहा लेट कर सकते हो। क्या मैं स्पीड लेट कर सकता हूं? कर सकता हूं। क्या मैं डिस्टेंस लेट कर सकता हूं? कर सकता हूं। तुम तीनों चीजों में से कोई भी दो चीजें लेट कर लो। क्यों सर? मैंने कहा देख बच्चा, अगर आप ट्रेन की बात कर रहे हैं, ट्रेन की स्पीड लेट कर लेंगे, मान लो एक्स किलोमीटर पर आवर, और ट्रेन का टाइम डेस्टिनेशन में पहुँचने में टाइम लेट कर लोगे कि वो वाई आवर्स ले रही थी, तो आप डिस्टेंस तो कैलकुलेट कर ही सकते हैं। भी आपको पता है कि कितना टाइम लग रहा है टोटल डिस्टेंस कवर करने में, वाई आवर्स, कितनी स्पीड से जा रही है एक्स किलोमीटर पर आवर, तो डिस्टेंस क्या होती है? डिस्टेंस होती है सर स्पीड इंटू टाइम, तो ये आ जाएगी एक्स इंटू वाई। क्या आपको एक्स वाई पसंद है? सर एक्स इंटू वाई बिल्कुल पसंद नहीं है। वेरिएबल्स का प्रोडक्ट की फॉर्म में इक्वेशन आना कैसे पसंद हो सकता है? तो मैंने कहा ठीक है, ये कैंसिल कर दो प्रोग्राम। फिर आपने कहा ठीक है सर, मान लो मैं यहाँ पे क्या लेट कर लेता हूँ, टाइम की जगह डिस्टेंस लेट कर लेता हूँ कि वो वाई थी, वाई किलोमीटर डिस्टेंस उसको कवर करनी है, तो क्या मैं उसकी जर्नी का टोटल टाइम बता सकता हूँ? तो टाइम क्या होता है? टाइम होता है distance upon, distance upon speed. तो आप कहोगे distance upon speed Y upon X आएगा, इसको मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करके काम चला सकता हूं। तो मैंने कहा ठीक है, एक केस तो ये हो गया। दूसरे केस में एक बच्चा बोला स्पीड, डिस्टेंस और टाइम में आपने टाइम को लेट कर लिया, डिस्टेंस लेट कर ली एक्स किलोमीटर, टाइम लेट कर लिया वाई आवर्स, तो स्पीड क्या आएगी जल्दी बताओ भाई। तो आपने कहा टाइम भी पता है, डिस्टेंस, स्पीड पता है, तो हम एक्स अपॉन वाई निकाल सकते हैं। मैंने कहा ये वाला प्रोग्राम भी फिट बैठा सकते हो आप, क्योंकि स्पीड में रिड्यूशन हो रहा है, तो ये वाला केस भी कंसीडर किया जा सकता है। ठीक है, तो मैंने तीनों केस बता दिए भाई, तीन चीजें आपके पास है नहीं कि उस ट्रेन की ओवरऑल स्पीड क्या है, यूनिफॉर्म स्पीड क्या है, उस ट्रेन को कितनी डिस्टेंस कवर करनी है ये भी नहीं पता, आपको ये भी नहीं पता कि वो ट्रेन जर्नी को कंप्लीट करने में कितना टाइम ले रही है। हमें ये कह रहा है पैंतालीस मिनट ज्यादा ले रही है, तो आप तीनों चीजों में से किन्हीं दो को लेट कर सकते हो, थर्ड वन फाइंड आउट कर सकते हो। ठीक है ना। तो इस केस को आराम से बैठ के बनाना। मैं यहाँ पे एक केस कंसिडर कर रहा हूं कि मैंने स्पीड लेट कर ली और डिस्टेंस लेट कर ली कि उसकी जर्नी की टोटल डिस्टेंस कितनी है, वाई किलोमीटर है। तो मैं टाइम निकाल पा रहा हूं कि वो कितना टाइम लेगी इस जर्नी को कवर करने में, तो वो टाइम लेगी वाई अपॉन एक्स आवर्स। ठीक है, आप घर पे दूसरी चीजें लेट करना, जैसे मैंने अभी थर्ड केस दिया वो इरेज कर रहा हूं ना, ये वाला केस ले लेना कि आपने डिस्टेंस और टाइम लेट कर लिया, फिर स्पीड आ गई आपके पास। ठीक है, अगर कोई भी दिक्कत आए तो कमेंट करके बताना, हम तीनों से कर सकते हैं। ठीक है ना, तीनों केस से क्वेश्चन हो जाएगा। अब RD Sharma में ये केस गिवन है तो मैं इसी को लेके आपको समझा रहा हूं ताकि आप बुक को सॉल्यूशन देखें तो कंफ्यूज नहीं हो। अब केस वन क्या कह रहा है आपको, ध्यान से समझना है यहां से। केस वन ये कह रहा है साहब उसको यहां से चलना था और यहां जाना था ट्रेन को, बट दिक्कत क्या है कि वो यहां तक पहुंची, मतलब थर्टी किलोमीटर पहुंची, और यहां पहुंचने के बाद उसकी स्पीड, जो आगे की स्पीड है वो क्या है, ओरिजिनल स्पीड का फोर अपॉन फाइव, तो four upon five of x, तो four upon five of x kilometre per hour उसकी स्पीड है। ओके, और यहां पे चली थी तो किस उसकी स्पीड क्या थी, एक्स थी, ठीक है ना। अब टोटल डिस्टेंस वाई है, तो ये कितनी डिस्टेंस कवर करेगी भाई इस स्पीड पे, तो आप बोलोगे वाई में से थर्टी किलोमीटर माइनस कर दो। ओरिजिनल टाइम ये था, बट अब इस केस में यहां से यहां तक ट्रेन में पहुंचने को कितना टाइम लगेगा भाई, यहां से वहां तक पहुंचने में टोटल टाइम कितना लग रहा है, पैंतालीस मिनट ज्यादा लग रहा है, है ना। पैंतालीस मिनट ज्यादा लगने का मतलब है y upon x plus forty five, ये आवर्स में है, ये मिनट में है, ठीक है ना। मिनट में ऐड डायरेक्ट नहीं होगा, आपको इसको आवर्स में चेंज करना पड़ेगा। क्या केस वन ओवरऑल समझ में आ रहा है? हाँ सर, हम यहां से यहां तक पता कर लेंगे कितना टाइम लेगी, फिर यहां से यहां तक अलग पता कर लेंगे कितना टाइम लेगी, दोनों को ऐड कर लेंगे और दोनों को ऐड करेंगे तो इतना टाइम आना चाहिए। यस और नो? हाँ सर, बात तो समझ में आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। अरे यस और नो? हाँ सर, थर्टी किलोमीटर में कितना टाइम लिया, तो थर्टी किलोमीटर में टाइम कितना लेगी, डिस्टेंस पता है, स्पीड पता है, तो आप बोलोगे थर्टी अपॉन एक्स। मैं आराम आराम से समझाऊंगा, अभी बस ओवरऑल समझा रहा हूं ताकि क्वेश्चन की थोड़ी हवा बने, है ना, कॉन्सेप्ट बने, माहौल बने, तो समझ में आए आपको। फिर मैं बोलूंगा कि भाई साहब इतनी डिस्टेंस कवर करने में इस स्पीड पे कितना टाइम लेगी, दोनों टाइम्स को ऐड करूंगा तो ये वाला टाइम आना चाहिए। तो केस वन को मैं यहां समझा रहा हूं, ये ट्रेन की स्पीड ओवरऑल है, तो केस वन यहां पे समझा रहे हैं कि साहब देखो थर्टी किलोमीटर डिस्टेंस कवर करने में, मतलब ए टू बी और बी टू सी, ओके, तो आप बोलोगे ए टू बी में टाइम कितना लग रहा है बताओ, तो आपने कहा टाइम है speed upon distance upon speed, distance कितनी है, मैंने कहा distance thirty kilometre upon x hours. मैंने कहा बी से सी तक जाने में ट्रेन को कितना टाइम लग रहा है, तो आपने कहा टाइम लग रहा है distance y minus thirty upon speed four upon five of x, okay hours. अटपटा लग रहा होगा, हाँ ऑब्वियसली लगना चाहिए। थोड़ा सा इसको सोल्व कर लेंगे, सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, देखो भाई ध्यान से, four upon five of x है, तो आप इसको लिख सकते हो y minus thirty into five ऊपर फोर एक्स नीचे, ठीक है। अब तो ठीक है आवर्स में, अब इसको थोड़ा लिख लेंगे अपन। ओवरऑल टाइम कितना लग रहा है, total time according to question, total T, total time overall अपने टाइम से वाई अपॉन एक्स आवर्स से पैंतालीस मिनट ज्यादा है, ठीक है, 45 मिनट की बात करनी है, कैसे करूंगा? तो आपने कहा सर देखो हमें पता है वन आवर में 60 मिनट होती है, मैंने कहा ओके, तो वन मिनट में कितने आवर्स होंगी? तो आपने कहा वन अपॉन सिक्सटी आवर्स होंगे। ओवरऑल क्लियर है बात? तो आपने कहा 45 मिनट में कितना टाइम लगेगा, तो ये वाई अपॉन एक्स तो ठीक है आवर्स में है, प्लस ये हो जाएगा बच्चा 45 अपॉन सिक्सटी आवर्स में। अब ये टोटल ओवरऑल किस में आ गया, घंटे में आ गया, आवर्स में आ गया। अब इन तीनों को ऐड करो, इन दोनों को ऐड करो और इसके इक्वल रख दो भाई, ये टाइम प्लस ये टाइम दोनों को मिला के कितना होना चाहिए, ओवरऑल जो बता रहा है क्वेश्चन वही होना चाहिए कि अपने ओरिजिनल टाइम से 45 मिनट ज्यादा ले रही है साहब। ओके, रीच इस डेस्टिनेशन लेटर बाय फाइव मिनट, तो मतलब 45 मिनट ज्यादा ही ले रही होगी यार, लेटर बोल रहा है तो इतना तो पकड़ में आ रहा होगा। तो आपने कहा ठीक है सर, केस वन की बात समझ में आई। तो ओवरऑल इक्वेशन क्या बनी हमारी, इक्वेशन बनी thirty upon x plus y minus thirty into five upon four x, five into y minus thirty upon four x equal में y upon x plus forty five upon sixty, y upon x plus forty five upon sixty. Okay clear है? क्या करें सर? मैंने कहा यार देखो कुछ नहीं करना, एलसीएम ले लो इधर, एक्स और फोर एक्स का एलसीएम फोर एक्स आएगा, थर्टी फोर से multiply four into thirty plus ये फाइव वाई हो जाएगा, माइनस वन फिफ्टी हो जाएगा, इक्वल में इधर भी एलसीएम ले लो, कितना आएगा सिक्सटी एक्स, तो ये हो जाएगा sixty y plus forty five, x से एक्स कैंसिल और फोर से सिक्सटी कैंसिल, फोर वन जा और फोर से सिक्सटी कितने टाइम, फोर वन जा फोर, फोर फाइव जा फिफ्टीन, फोर जा सिक्सटी। तो आप देखो four into three one twenty हो गया, plus five y minus one fifty divide by one है, इक्वल में क्या है sixty y plus forty five divide by fifteen है। अब ये और सिंप्लीफाई हो रहा है, वन ट्वेंटी और माइनस वन फिफ्टी, तो आप लिखोगे five, five y minus thirty divide by one equal में आ जाएगा sixty y plus forty five divide by fifteen. Cross multiply करो, फिर आपने कहा सर ऊपर से फिफ्टीन कॉमन आ रहा है, मैंने कहा हाँ यार ये बात तो भूल ही गए अपन, तो यहां से इन दोनों टर्म में से फिफ्टीन कॉमन ले लेता हूं, कितना आएगा जल्दी बताओ, फिफ्टीन फोर जा और फिफ्टीन थ्री जा, डिवाइड में फिफ्टीन है, कैंसिल करो, काम खत्म। तो आपके पास बचा बचा five y minus thirty equal four y plus three. X कहाँ गया सर? मैंने कहा हाँ यार एक्स कहाँ गया, एक्स तो काट दिया अपन ने। अरे सर ये गलत कर दिया सर आपने, एक्स कट करके काम एकदम गलत कर दिया सर, बिल्कुल ही गलत कर दिया सर। तो क्या मैंने कहा क्या करूं भाई अब, तो आपने कहा सर एक काम करो, प्यार से ईमानदारी से, मैंने कहा क्या तो बताओ मेरे को बच्चा, एक्स गायब कैसे हुआ? पहली बात तो ये एक्स गायब नहीं होना चाहिए था। अरे सर यहाँ पे सिक्सटी एक्स एलसीएम लिया तो ये एक्स फोर्टी फाइव के पास जाएगा, फिर ये इसके पास भी जाएगा और फिर ये थ्री के पास। अरे सर यहाँ गलती कर दी आपने। मैंने कहा ओके कोई दिक्कत नहीं है, ये एक्स आ गया बस।
अब फाइव वाई इधर ले आओ तो ये हो जाएगा minus thirty equal four y minus five y plus three x. और यहाँ से क्या मैं इक्वेशन लिख सकता हूँ, three x minus y equal में minus thirty, that is your equation number overall one. पकड़ लो भाई इस इक्वेशन को, ठीक है सर पकड़ ली। अब मैंने कहा एक काम और करो, सेकंड केस और पकड़ते हैं, यहाँ तक अपन ने पढ़ लिया है, ठीक है ना। अब पढ़ते हैं क्या सिचुएशन है हमारे पास। सर सिचुएशन ये है कि यहाँ से यहाँ तक ट्रेन को जाना था, ए से सी तक, ओके, ए से सी तक जा रही थी, स्पीड क्या है यहाँ पे, स्टार्टिंग में एक्स है, डिस्टेंस कितनी है टोटल वाई है, और हमारे अकॉर्डिंग टाइम कितना ले रही है भाई, डिस्टेंस अपॉन स्पीड आवर्स में। It had, uh, had it happen after covering 18 kilometre more, 18 kilometre ज्यादा कवर करती, तो मतलब पहले वो 30 किलोमीटर तक जा रही थी, अब 30 से थोड़ा सा ज्यादा जाएगी। यहाँ पे मान लेता हूँ बी पॉइंट, तो ये डिस्टेंस कितनी है 30 प्लस 18 इक्वल 48। अब जो ट्रेन है वो 48 किलोमीटर पे जाके खराब हो गई, पहले वो 30 किलोमीटर पे खराब हो रही थी, अब वो 48 किलोमीटर पे जाके खराब हो रही है। क्या ये बात पकड़ में आ रही है? It had happen after covering 18 kilometre more. Okay sir कोई दिक्कत नहीं, अब आप बता ही रहे हो तो हम मानेंगे ऐसी बात को। मैंने कहा ठीक है भाई। नाउ बाकी डिस्टेंस कितनी बच गई, तो बाकी डिस्टेंस बच गई सर y माइनस फोर्टी एट। इस केस में स्पीड क्या है, इस केस में स्पीड x है, और इस केस में स्पीड क्या है, स्पीड तो सर वही रहेगी ना, four upon five of x. मैंने कहा ठीक है। टाइम ओवरऑल कितना ले रही है, then train would have reach 9 minute earlier. अब ट्रेन 9 मिनट अर्ली पहुंचेगी, मतलब जल्दी पहुंचेगी, पहले वाले टाइम से 9 मिनट जल्दी। तो पहले कितना टाइम ले रही थी, 45 मिनट, अरे पहले 45 मिनट ज्यादा ले रही थी, अब 45 मिनट से कम लेगी, कितना, 9 मिनट। तो आप यहाँ पे लिखेंगे अब ओवरऑल टाइम कितना लग रहा है यहाँ से लेके यहाँ तक जाने में, y अपॉन एक्स में प्लस कर दो 45 माइनस 9, जल्दी पहुँच रही है 9 मिनट, तो पहले 45 मिनट लेट थी, अब 45 मिनट की बजाय 9 मिनट जल्दी पहुँच रही है। तो आपने कहा 45 में से 9 माइनस कर दो, तो यहाँ पे हो जाएगा बच्चा time overall time y upon x plus 45 में से 9 माइनस करेंगे 36 डिवाइड में 60 लिख दो आवर्स में लिखने के लिए, अरे 60 लिख दो ना आप तो, ठीक है सर। 6 से कैंसिल कर लो इसको, 6 6 जा, और ये आएगा 6 से कितना, बाद में कर लेंगे, छोड़ो नहीं करते अपन, कैंसिल ही नहीं करते, ठीक है। ये ओवरऑल टाइम लग रहा है। अब केस सेकंड में आप क्या लिखोगे, केस सेकंड में आप लिखोगे सर देखो वो ए से बी तक जा रही है, इस केस में टाइम कितना लग रहा है, टाइम लगेगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड, डिस्टेंस कितनी है 48, स्पीड कितनी है एक्स। मैंने कहा बी से सी तक जाने में कितना टाइम लग रहा है उसको, डिस्टेंस कितनी है वाई माइनस फोर्टी एट, टाइम कितना ले रही है भाई, स्पीड कितनी है four upon five of x, जिसको आप ये लिख सकते हो five into y minus forty eight upon four x. हाँ सर, ये आवर्स में, ये आवर्स में, और इसको आपने आवर्स में चेंज कर लिया, तो इन दोनों को ऐड करोगे तो किसके इक्वल आएगा, इसके इक्वल आएगा ओवरऑल टाइम, ठीक है ना। तो इक्वेशन 2 कैसे बनाएँगे, यहीं पे बनाते हैं, देखो इसके पास में आप बोलोगे सर देखो 48 अपॉन एक्स plus five into y minus forty eight upon four x equal आ रहा है y upon x plus thirty six upon sixty. ठीक है ना, ये केस समझना, थर्टी सिक्स अपॉन सिक्सटी कैसे है, आराम से बैठ के समझना, कोई जल्दबाजी मत किया करो, तुम आराम से बैठ के समझा करो चीजों को। तो आपने कहा ठीक है सर वही सेम प्रोसेस अप्लाई करते हैं, एलसीएम ले लेंगे, फोर एक्स आएगा, ये हो जाएगा forty eight into four plus five y minus five into forty eight. ध्यान से समझना, अब कैलकुलेशन में कलाकारी करूंगा मैं। इक्वल में यहाँ पे बच्चा आएगा सिक्सटी एक्स, आप लिखोगे sixty y plus thirty six into x, ये एक्स पिछली बार नहीं लिखा था। अब देखो फोर्टी एट इंटू फोर है माइनस फाइव इंटू फोर्टी एट है, मैं अगर फोर्टी एट कॉमन ले लूँ इन दोनों में से तो क्या आपके पास फोर माइनस फाइव बचेगा प्लस फाइव फाइव बचेगा, और यहाँ से फोर वन जा फोर, फोर फिफ्टीन जा सिक्सटी, नीचे वन लगा दो। उधर देखो ये सिक्सटी और थर्टी सिक्स में से सिक्स कॉमन आ रहा है, हाँ सर आ तो रहा है, मैंने कहा सिक्स लेना ही नहीं है कॉमन, फिफ्टीन कॉमन लेना है, फिफ्टीन आ ही नहीं रहा, अरे यार ये तो फंसा दिया अपने को। तो क्या कॉमन ले, एक बार थ्री ले लेते हैं, क्या कॉमन ले लेते हैं, फिर थ्री ले लेते हैं, थ्री कॉमन लोगे तो क्या आएगा twenty y plus twelve x divide by fifteen. अब काटना पड़ेगा इसको फाइव टाइम, ऊपर वन है, ऊपर वाले को छोड़ दो, twenty y plus twelve x बचेगा, और यहाँ से देखो माइनस वन बचेगा, माइनस फोर्टी एट, फोर्टी एट से मल्टीप्लाई, तो इसको लिख सकते हो बच्चा five y minus forty eight into में फाइव और इक्वल में आएगा बच्चा twenty y plus twelve x. I think ये बात क्लियर है, कैलकुलेशन है। ट्वेंटी फाइव वाई माइनस, सर ये करके दिखाओ, फोर्टी एट को फाइव से मल्टीप्लाई करके दिखाओ, फोर्टी एट को अगर आप फाइव से मल्टीप्लाई करते हो टू हंड्रेड फोर्टी आता है, कितना आता है टू हंड्रेड फोर्टी। ओके क्लियर है क्या? ठीक है सर। इक्वल में आ गया twenty y plus twelve x, आपने कहा ट्वेंटी फाइव वाई इधर लाएंगे, टू फोर्टी को इधर ही रहने देंगे, माइनस का टू फोर्टी इक्वल में twenty y minus twenty five y plus twelve x, तो ये हो गया बच्चा twelve x minus five y equal में minus two hundred forty, that is your equation number two. Twelve x minus five y equal में two hundred forty. Okay, equation one और टू दिख गई साफ साफ, सोल्व कर लो भाई इनको। ओके, सोल्व कैसे करेंगे सर? अरे आराम से करेंगे, जल्दबाजी तो बिल्कुल ही नहीं करनी ना अपने को। Three x minus y equal में minus thirty, that is your equation number one. Okay, three x minus y equal minus thirty. Second equation twelve x minus five y, twelve x minus five y equal में कितना है भाई माइनस टू फोर्टी। अब आपने कहा सर चाहे एक्स के कोफिशिएंट इक्वल करो चाहे वाई के करो, मैंने कहा वाई एक्स के कोफिशिएंट इक्वल करने के लिए इक्वेशन वन को फोर से मल्टीप्लाई, वाई के कोफिशिएंट इक्वल करने के लिए फाइव से मल्टीप्लाई, तो आपने कहा फोर से ही कर लेते, फाइव से क्यों करेंगे हम, तो फोर से वो मल्टीप्लाई करोगे तो ट्वेल्व एक्स हो जाएगा ये लाइन इरेज कर देता हूँ मैं एक बार और इसको थोड़ा पास में लिख लेते हैं। तो एल एक्स हो जाएगा इक्वेशन 1 को, देखो ध्यान से, 4 से मल्टीप्लाई करोगे माइनस के फोर वाई इक्वल माइनस के 120, that is your equation number 3। अब इक्वेशन 3 को 2 से सब्ट्रैक्ट करोगे तो इक्वेशन 3 के sign change minus plus plus, ये कट गए साहब, minus five Y plus four Y तो माइनस का वाई इक्वल में minus two forty plus one forty तो ये बचा माइनस का वन ट्वेंटी। टू फोर्टी में से वन ट्वेंटी माइनस कर रहे हो, वन ट्वेंटी बचने वाला है आई थिंक। तो यहाँ से y की वैल्यू क्या आ गई भाई, 120। अब जो y की वैल्यू इक्वेशन 1 में पुट कर दो तो आपने कहा put y equal 120 in equation 1, तो क्या हो जाएगा three x minus one twenty equal minus thirty, one twenty उधर जाएगा तो three x equal minus thirty plus one twenty, तो आई थिंक 90 आ रहा है भाई ये वैल्यू, और x की वैल्यू 30 आ रही है। अब x क्या है सर, x है स्पीड ऑफ ट्रेन। तो हमसे क्वेश्चन पूछ क्या रहा है, क्वेश्चन कह रहा है find the speed of the train and distance of the journey. तो हमने कहा x और y वही आया अपने पास। x क्या है, speed of train original, y क्या है, distance of total journey. Time भी पूछ लेता कि उसको टोटल जर्नी में नॉर्मल कंडीशन में कितना टाइम लगता है वो भी आप बता सकते थे। तो आपने कहा so speed of train is thirty kilometre, uh, thirty kilometre per hour, ये 30 है भाई, और distance of journey, distance of journey कितनी है भाई, 120 किलोमीटर पर आवर। अब देखो बच्चा, अगर आपको इस क्वेश्चन को प्रॉपर तरीके से और अच्छे से समझना है तो एक काम कर सकते हो, बस आप एक बार पहले तो इसको समझ लो, वीडियो देखा फिर सोल्व करो, सोल्व करने के बाद समझ में नहीं आया फिर से वीडियो देखो फिर सोल्व करो। फिर तुम्हें क्या करना है, फिर तुम्हें एक और केस लेना है कि सर मान लो मैं स्पीड को लेट नहीं कर रहा, टाइम डिस्टेंस और टाइम को लेट कर रहा हूँ। सेकंड केस ऐसा लो कि आप स्पीड को और टाइम को लेट कर रहे हो, फिर डिस्टेंस पता कर रहे हो, फिर एक रिलेशन फाइंड आउट कर रहे हो। ओके, जो स्मॉल स्मॉल छोटी छोटी बातें थी वो मैंने आपको सारी समझा दी है, I think समझ में आ गई होंगी। देखो एग्जाम्पल मजेदार है, कॉन्सेप्चुअल है, तो टाइम तो जरूर कंज्यूम करेगा अपना भी और तुम्हारा भी। बैठ के समझना, अगर नहीं समझ में आए तो कमेंट करके पूछना, वैसे तो आ जाना चाहिए, ठीक है ना। क्लियर है बच्चा? चलो ये था आपका एग्जाम्पल नंबर 6। नेक्स्ट देखो बच्चा एग्जाम्पल नंबर 7 और सेम ट्रेन के ऊपर डिपेंड है, तो हमने कहा अभी कर देते हैं, अभी मतलब अभी। क्या कह रहा है, a train cover a certain distance at a uniform speed, कुछ डिस्टेंस कवर करती है यूनिफॉर्म स्पीड के साथ। Okay, if the train would have been 6 kilometre per hour faster, अगर आप ट्रेन की स्पीड 6 किलोमीटर प्रति घंटे बढ़ा देते हो, it would have taken 4 hour less than the schedule time, जो उसका शेड्यूल टाइम था उससे 4 घंटे कम लेगी। And if the train were slower by 6 kilometre per hour, अगर आप ट्रेन की स्पीड 6 किलोमीटर कम कर देते हो, it would have take 6 hour more than the schedule time. अब तो इजी है, ये एग्जाम्पल 7 पहले होना चाहिए था, एग्जाम्पल 6 बाद में होना चाहिए था, तो बच्चे थोड़े से क्लियर हो जाते, बट अब तो यार तुम इंटेलिजेंट हो गए, मैंने तुम्हें समझा दिया। क्या कह रहा है देखो, ट्रेन को यहां से यहां जाना था, ए से बी जाना था मान लो, ठीक है, स्पीड क्या है, यूनिफॉर्म स्पीड मान ली अपन ने x kilometre per hour, distance मान लेते हैं क्योंकि लेंथ पूछ रहा है जर्नी की, तो डायरेक्ट डिस्टेंस वाई मानो आप। डिस्टेंस क्या मान लिया आपने, वाई किलोमीटर पर आवर। तो बताओ भाई कितना टाइम लगा होगा उसको नॉर्मली, तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है, तो आप कहोगे डिस्टेंस है वाई टाइम और स्पीड है एक्स, तो इतना घंटा उसको नॉर्मली लगना चाहिए था। बट केस वन क्या कह रहा है आपको, केस फर्स्ट ये कह रहा है कि अगर आपकी जो ट्रेन है वो ए से बी जाते वक्त उसकी स्पीड को आप क्या कर देते हो, बढ़ा देते हो, तो स्पीड हो जाती है एक्स प्लस सिक्स और डिस्टेंस तो वही रहेगी। हाँ सर, मैंने कहा अब मेरे अकॉर्डिंग टाइम कितना लगेगा, मेरे अकॉर्डिंग टाइम लगेगा y upon x plus six. But question इसको कितना बता रहा है, क्वेश्चन इसको कह रहा है ओरिजिनल टाइम से चार घंटे कम, भाई डिस्टेंस स्पीड बढ़ा दी तो कम लगेगा, कम लगने का मतलब है ओरिजिनल टाइम क्या था वाई अपॉन एक्स, उसमें से चार घंटे माइनस, तो ये वाली ये आवर्स में ही गिवन है, तो अपने डायरेक्ट सब्ट्रैक्ट कर दिया, अगर मिनट में होता तो अपने को चेंज करके सब्ट्रैक्ट करना होता ओवरऑल आवर्स। तो ये जो टाइम है और ये जो टाइम है दोनों बराबर आ गए, ठीक है भाई, हमारे अकॉर्डिंग ये टाइम लग रहा है, क्वेश्चन कह रहा है चार घंटे कम, तो हमने कहा ओरिजिनल टाइम ये था उसमें से चार घंटे कम। केस टू क्या कह रहा है, वहां पे केस टू में आपको कुछ नहीं करना बच्चा, देखो केस टू में आप क्या करोगे, केस सेकंड में आप करोगे कलाकारी ये कि स्पीड क्या हो जाएगी उसकी एक्स प्लस सिक्स, नहीं एक्स माइनस सिक्स, कितनी हो जाएगी x minus six, okay, distance कितनी रहेगी वाई, तो इस सिचुएशन में उसको टाइम कितना लगेगा y upon x minus six, but question क्या कह रहा है six hour more than the schedule time, अपने शेड्यूल टाइम से चार छह घंटे ज्यादा, तो क्वेश्चन के according, according to question time क्या आ रहा है भाई, शेड्यूल टाइम से छह घंटे ज्यादा, तो प्लस सिक्स आवर्स। अब ये दोनों वैल्यू आपस में इक्वल रख देंगे और क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। ओके, I think question समझ में आ गया। चलो फिर केस वन को यहीं निपटा लेते हैं अपन, अरे केस वन को अपन यहीं कर-, खत्म करते हैं। तो आप केस वन में क्या लिखने वाले हो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, अपन समझते हैं केस वन, अ, पहले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ केस वन, आप बस ये लिख लेना, let the speed of the train, uniform speed of the train is x kilometre per hour, distance is y kilometre per hour, so time will be distance upon speed this. Okay, तो ये उसका शेड्यूल टाइम था, शेड्यूल टाइम मतलब जो उसका टाइम होना चाहिए था। केस वन में वो कह रहा है if speed is increase by six kilometre per hour, तो हमने कहा स्पीड कितनी है भाई इसकी केस वन में ट्रेन की x plus six kilometre per hour, distance कितनी कवर कर रहा है भाई वाई किलोमीटर, अरे यहाँ पे पर आवर क्यों लगा रहा हूं मैं, कलाकारी ज्यादा कर दी ना मैंने। हाँ ना, टाइम क्या होगा अपने अकॉर्डिंग, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो आप लिखोगे डिस्टेंस है y upon x plus six hours. According to question ये जो टाइम है वो शेड्यूल टाइम से, शेड्यूल टाइम कितना है y अपॉन एक्स, उससे चार घंटे कम। इसको हमें थोड़ा सिंप्लीफाई करना है, तो कैसे करेंगे भाई? सर सिंप्लीफाई करोगे तो एलसीएम लेके करोगे, मैंने कहा हाँ भाई। तो आप यहाँ पे एलसीएम लोगे तो एक्स प्लस सिक्स आएगा, वो वाई है, यहाँ पे तो वाई रहेगा ना, y upon x plus six ही रहेगा। मैंने कहा ठीक है भाई। उधर क्या हो जाएगा, उधर सर एलसीएम आएगा एक्स, तो हो जाएगा y minus four x. Sir ये, ये कलाकारी हो गई सर। मैंने कहा क्या हो गया सर, यहाँ पे दिक्कत आ गई सर। मैंने कहा क्या आ गई सर, मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो मैं फंस रहा हूँ। मैंने कहा हाँ यार फंस तो रहे हैं अपन, क्योंकि इधर मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इधर मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ये स्क्वायर में आ रहा है, वाई अपॉन एक्स आ रहा है, स्क्वायर अपने को चाहिए नहीं। सर क्या करें, सर क्या करें, कुछ तो करना पड़ेगा। मैंने कहा यही तो बात मैं तुम्हें एग्जाम्पल नंबर सिक्स में समझा रहा था कि लेट क्या करना है वो सोच समझ के करना है, और अपने यहाँ पे बिल्कुल सोच समझे बगैर कर लिया था, है ना। तो इससे बचने के लिए क्या उपाय है अपने पास, तो rd sharma में अपने को कलाकारी गिवन है कि मान लो स्पीड एक्स है और टाइम क्या ले रही है, वाई ले रही है। टाइम क्या ले रही है, वाई। तो अपने कहा ठीक है सर चेंज कर देते हैं, टाइम वाई ले रही है, इसको हटा देता हूँ मैं फटाफट। देखो अब ज्यादा कलाकारी नहीं करेंगे, डिस्टेंस अपने को मतलब ही नहीं है। टाइम क्या ले रही है, वाई। अब यहां से तुम्हें एक बात दिमाग में क्लिक कर लेनी है कि जिन दो चीजों में चेंज हो रहा है उन दो चीजों को आप लेट करो, जिन चीजों में चेंज हो रहा है उन्हीं को आप लेट करो। तो यहाँ पे स्पीड में चेंज हो रहा है, टाइम में चेंज हो रहा है। अब आप कहोगे प्रीवियस वाले एग्जाम्पल में क्या हुआ था, मैंने कहा इस एग्जाम्पल में क्या हो रहा था, इस एग्जाम्पल में वो कह रहा था कि डिस्टेंस चेंज हो रही थी, हाँ, स्पीड चेंज हो रही थी, हाँ, टाइम आपने लेट नहीं किया, आपने डिस्टेंस और स्पीड को लेट किया। तो ये बात एक दिमाग में क्लियर रखना है कि जब भी स्पीड, डिस्टेंस और टाइम का क्वेश्चन आएगा तो हमें किन दो चीजों को लेट करना है जिनमें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग चेंजेस हो रहे हैं। तो आपने कहा ठीक है सर ये बात इंपॉर्टेंट है, इसको लिख लेना कहीं पे। तो आपने कहा ठीक है सर टाइम चेंज हो गया, अब डिस्टेंस क्या आएगी, डिस्टेंस क्या होती है, स्पीड इंटू टाइम होती है। तो आप लिखोगे एक्स इंटू वाई किलोमीटर, यहाँ पे भी क्या आएगी, एक्स इंटू वाई किलोमीटर। अब केस वन में टाइम हमारे अकॉर्डिंग क्या आएगा, हमारे अकॉर्डिंग तो वाई है, बट क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या है, वाई माइनस फोर है। अब यहां पे लिखो स्पीड ठीक है, डिस्टेंस क्या हो जाएगी, एक्स इंटू वाई। तो इसको मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूं, डिस्टेंस है एक्स इंटू वाई और हमारे अकॉर्डिंग टाइम आ रहा है x into y upon x plus six. Question के अकॉर्डिंग क्या आ रहा है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, यहां लिखोगे अब according to question x upon x into y upon x plus six की वैल्यू आ रही है वाई माइनस फोर के। टाइम अपॉन, अरे टाइम क्या है sir, time y minus four ही लिखना है, हाँ वाई माइनस फोर। ओरिजिनल टाइम से चार घंटे कम, हमारे अकॉर्डिंग टाइम ये आ रहा है उसमें से चार घंटे कम। अब इसको सोल्व कर लो भाई, सोल्व करोगे तो इसके नीचे वन लगाओगे और क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा बच्चा x into y equal one से मल्टीप्लाई, लिख देता हूँ भाई one into x into y, x plus six into y minus four. यहाँ पे सोल्व कर रहा हूँ मैं, ध्यान से देखना।
X into y equal, इस x को इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करोगे तो x y minus four x आएगा, फिर सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो प्लस का six y minus twenty four आएगा। एक्स वाई से एक्स वाई कट गया, फोर एक्स को इधर ले आया, सिक्स वाई को इधर ले आया, तो ये हो गया four x minus six y equal minus twenty four. That is your equation number one. I think पकड़ में आ गई। कुछ कैंसिल हो रहा है, टू कॉमन आ रहा है सर, तो मैंने कहा एक बार रुक जाओ, इक्वेशन वन मत मानो इसको, टू कॉमन ले लो, तो आएगा two x minus three y equal minus twenty four और ट्वेल्व आ जाएगा। तो यहाँ से इक्वेशन वन बनेगी आपकी two x minus three y equal minus twelve, that is your equation number one. Okay, अब बात करते हैं केस टू की। तो केस टू में क्या कह रहा है सर? केस टू में कह रहा है स्पीड जो है वो क्या है, स्लोअर हो गई, तो मतलब एक्स माइनस सिक्स आ गई किलोमीटर पर आवर। डिस्टेंस कितनी है? डिस्टेंस एक्स इंटू वाई है। तो बताओ टाइम कितना लेगी हमारे अकॉर्डिंग? डिस्टेंस अपॉन स्पीड के अकॉर्डिंग आप बोलोगे x upon x into y upon x minus six hours. According to question time कितना है, जो हमने लेट किया था उससे छह घंटे ज्यादा। देखो जो अपन ने लेट किया था वाई उससे छह घंटे ज्यादा, तो प्लस सिक्स लिख दो यहाँ पे ना, दोनों टाइम इक्वल होने चाहिए, तो आप यहाँ पे लिखोगे so x into y divide by x minus six equal हो जाएगा वाई प्लस सिक्स के, नीचे वन लगाए क्रॉस मल्टीप्लाई, तो एक्स वाई इक्वल हो गया x minus six into y plus six के। तो आप लिखोगे x y will be, x से मल्टीप्लाई कर दो तो x y plus six x minus six से multiply minus six y minus thirty six, x y से एक्स वाई कट गया, और इसको ऐसे लिख दो six x minus six y, thirty six उधर चला जाएगा तो प्लस का थर्टी सिक्स, सिक्स कॉमन आ रहा है तो x minus y equal thirty six, तो यहाँ से आपकी इक्वेशन आ गई x minus y will be six, that is your equation number two, x minus y equal six. Okay sir, equation one और टू आ गई है, नीचे लिखते हैं अपन। इक्वेशन वन क्या है, two x minus three y equal में है minus twenty four, that is our equation number one. और सेकंड इक्वेशन है x minus y equal six. क्या करोगे भाई सर, इक्वेशन टू को मल्टीप्लाई कर लेते हैं टू से, तो इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां लिख रहा हूं two x minus two y equal twelve, that is your equation number three. और इसके नीचे वन लिख लेता हूँ, two x minus three y equal minus twenty four, that is your equation number one. तो आपने कहा सर देखो वाई के, अ, एक्स के कोफिशिएंट इक्वल कर लिया आपने, हाँ, तो साइन डिफरेंट कर लो, तो मैंने कहा सब्ट्रैक्ट करता हूँ, subtract equation one from equation three, तो ये माइनस, ये प्लस और ये प्लस, ये कैंसिल हो गया भाई, ये आ गया बच्चा प्लस का वाई इक्वल में twelve plus twenty four thirty six आ जाएगा क्या, देखो थर्टी सिक्स आ गया, ठीक है, डिस्टेंस आ गई, ओके वाई आ गया, मतलब डिस्टेंस मतलब टाइम, वाई की वैल्यू पुट कर लो इक्वेशन टू में, तो आपने कहा put y equal thirty six in equation two, तो आ गया x minus thirty six equal six, x की वैल्यू आ गई thirty six plus six equal में फोर्टी टू। तो ना देखो x क्या है, स्पीड है, y क्या है, टाइम है। तो हमें डिस्टेंस पूछ रहा था, तो डिस्टेंस क्या होता है भाई, distance of journey is x into y है। भैया आपने तो लेट कर रखा है distance x into y, find the length of the journey पूछ रहा है। तो आपने कहा x इंटू वाई का मतलब है 42 को 36 से मल्टीप्लाई करना है, कर लेना भाई इसको मल्टीप्लाई, 42 को 36 से मल्टीप्लाई करना है। और कुछ गलत कर दिया क्या अपन ने, कुछ तो गड़बड़ कर दी दया। 36 आ रहा है, ठीक है यार y की वैल्यू, और प्लस वाई इक्वल थर्टी। एक मिनट रुको, कुछ गलती हो रही है यार। अब आप लोग मुझे कहने वाले हो सर आप क्वेश्चन गलत बहुत करते हो। मैंने कहा यार मिस्टेक हो गई लिखने में ही, मैं क्या करूं, क्या लिखने में मिस्टेक हो गई सर। मैंने कहा फर्स्ट इक्वेशन को लिखो two x minus three y equal minus twelve, और मैंने क्या लिख दिया यहाँ पे ट्वेंटी फोर। तो मैंने कहा इसको चेंज कर देता हूँ माइनस ट्वेल्व, ठीक है। अब ध्यान से देखना, यहाँ पे ट्वेल्व आ जाएगा बस, यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस ट्वेल्व, और twelve plus twelve twenty four आ जाएगा। क्या आ जाएगा भाई ट्वेंटी फोर, ओके। तो y की वैल्यू ट्वेंटी फोर आ रही थी, मैंने गलत कर लिया इसको, तो ट्वेंटी फोर। अब यहाँ पे मैं ट्वेंटी फोर लिखने वाला हूँ, ध्यान से देखना। तो आपने कहा लिख दो सर, मैंने कहा बच्चा ट्वेंटी फोर लिखा, तो इधर जाके ट्वेंटी फोर ही प्लस होगा। मैंने कहा हाँ, तो ये कितना आएगा देखना, ट्वेंटी फोर प्लस सिक्स कितना होता है थर्टी। तो अब यहाँ मुझे थर्टी को मल्टीप्लाई करना है किसके साथ, ट्वेंटी फोर के साथ, बस thirty multiply by twenty four, zero four three ज़ा twelve carry one six seven hundred twenty kilometre. तो आपका आंसर आ गया भाई seven hundred twenty kilometre. I think example seven तक बातें क्लियर है। अब एक्सरसाइज के जब हम क्वेश्चन करेंगे तो सेम पैटर्न के क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जरूर मिलने वाले हैं। तो टाइम कंज्यूमिंग है, जरूर कंज्यूमिंग है टाइम। तो जिसको एग्जाम्पल थोड़े थोड़े समझ में आए, कम समझ में आए, कोई दिक्कत नहीं, आप बच्चे बहुत आगे हो, आपने एग्जाम्पल की वीडियो देख रहे हो, कई महाराज तो ऐसे हैं तो देखते ही नहीं है। अब जब आप एक्सरसाइज के क्वेश्चन पढ़ोगे तो आपको क्लियरिटी रहेगी कि क्या करना है, क्यों करना है, कैसे करना है, ठीक है। तो ये वीडियो आपके एग्जाम्पल्स के आपने देखे हैं तो पसंद आए तो लाइक करें, प्यारा सा कमेंट करके बताएं, वीडियो को सब लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि ऐसे वीडियोस आपको मिलते रहें, आपको ढूंढना नहीं पड़े और मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिल जाएगी यार बच्चे जुड़ रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, बच्चे मेहनत कर रहे हैं तो अपन भी मेहनत करें। ओके बच्चा, तो ये था आपका examples of exercise 3.9। Thank you for watching the video, love you all, have a nice day and best of luck for your future. Bye बेटा।